नमस्कार दोस्तों, Polytechnic Studycenter में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। इसमें हम सर्कल जानेंगे और ये चैप्टर हमारे पास ज्योमेट्री चल रहा है। इससे पहले मैं काफ़ी सारी वीडियो आपको इस टॉपिक से रिलेटेड, ज्योमेट्री से रिलेटेड और मैं काफ़ी सारे अलग-अलग टॉपिक के रिलेटेड लेकर आ चुका हूँ। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप पहले उनको देख लीजिए, फिर आप ये देखेंगे तो आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें हम जानते हैं सर्कल के बारे में। ये हम लोगों ने ये डायमीटर वगैरह सब पढ़ लिया था। यहाँ पर सरकमफेरेंस की बात हो गई थी। थ्योरम नंबर वन पे आते हैं। यहाँ पर लिखा नहीं है तो मैं अल-, अलग से आपको लिख के बताऊंगा क्या चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो बेसिकली पहली थ्योरम क्या है हमारे पास कि the perpendicular from a chord drawn from circle angle bisector is called nine degree पे ड्रॉप होता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास कहने का मतलब ये है, अगर हमारे पास एक सर्कल है ऐसा और यहाँ पर बात क्या हो रही है, ये हमारे पास सेंटर है बीच में, नहीं कुछ ऐसा है, ये हमारे पास एक सेंटर है, इसको हम ओ मान के चलते हैं। इसके बाद हमारे पास और क्या चीज़ है कि the perpendicular from the centre, centre से परपेंडिकुलर एक लेकिन एक ऐसी पॉइंट पर इसकी एक यहाँ पर ये हमारे नाइन्टी डिग्री पर आएगा हमेशा, और इसको एक लाइन लेके चलता हूँ मैं, और ये जो हमारी लाइन होगी यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ये हमारा सबसे पहले तो एंगल बाइसेक्टर कहलाएगा। ये, ये हमारे आपस में बराबर होंगे और हमारे पास ये तो बराबर होती है क्योंकि ये रेडियस होता है हमारे पास। तो ये काफ़ी चीज़ जानने की ज़रूरी है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारे पास थ्योरम है, इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसको बात मान मानूँ तो ये हमारे पास ए बी और ये हमारे पास डी हो गया। कहने का मतलब ये है कि ए डी बराबर डी बी, क्योंकि ये परपेंडिकुलर आया, बाइसेक्टर कटा है इस पर, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ए बी और ए ओ ए और ओ बी बराबर है, बताने की ज़रूरत है भी नहीं मेरे को आपको। इसके बाद O D perpendicular to A B, ये हमारे पास एक नई चीज़ आई है निकल कर, तो इसको आपको जानने की ज़रूरत है अच्छी तरीके से, तो आप इसको लिख लीजिए। ये हमारे पास एक थ्योरम नंबर वन है, ये थ्योरम नंबर वन है, इसको आप, इसको आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको लिख के रख लीजिए। इसके बाद आ जाते हैं अगली वीडियो, सॉरी मतलब अगले थ्योरम पर। थ्योरम नंबर टू क्या कहती है हमारे पास? थ्योरम नंबर टू ये कहती है हमसे कुल मिलाकर कि अगर हमारे पास एक सर्कल है, फिर से फिर से एक सर्कल ड्रॉ करते हैं, तो इसका कहने का मतलब ये है if two arcs of a circle are congruent then the corresponding chords are equal. कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पास if two arcs of a circle are congruent, अगर दो आर्क हमारे पास सर्कल के कॉन्ग्रुएंट है तो उन, उनकी जो कॉर्ड है वो उसकी रेडियस हमारे पास बराबर होगी। आर्क का मतलब क्या है, फॉर एग्जांपल हमारे पास ऐसा कुछ, हमारे पास कुछ ऐसा और ऐसा, हमारे पास एक मान लीजिए कॉर्ड है हमारे पास, और ये हमारे पास क्या है, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ यहाँ पर, ये हमारे पास ए बी सी और डी है। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसे सी डी है हमारे पास, तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ। तो इसके अराउंड जो हमारे पास ये जो आर्क है, चाहे वो ये वाला आर्क हो चाहे वो ये वाला आर्क हो, और अगर ये, ये वाला, और अगर आप कहने का मतलब ये है अगर दूसरी इसके सामने जो दूसरी कॉर्ड है उसका भी यहाँ पर आर्क बराबर है ये वाला, किसके, कहने का मतलब ये है बी डी सी ए जो आर्क है हमारे पास, अगर वो सी ए बी डी के बराबर हो गया तो मतलब ये है कि A B equals to C D हो जाएगा। समझिए आप, ये वाली चीज़, ये वाली चीज़ अगर इसके बराबर हो जाए, इसके बराबर हो जाए, और छोटे से लेके चले तो ये वाला जो है ये इसके बराबर हो जाए, यानी कि अगर इसको मैं बीच में डी, इसको मैं क्या मान लूँ आपके लिए, इसको मैं पी मान लेता हूँ, इसको मैं क्यू मान लेता हूँ पॉइंट को। इस कहने का मतलब ये है अगर हमारे पास बी क्यू ए और एक हमारे पास दूसरा आर्क हो जाएगा सी क्यू डी आपस में बराबर हो जाए, इन, इनकी डिस्टेंस बराबर हो जाए, तो कहने का मतलब ये है कि हमारे पास इनकी डिस्टेंस भी कॉर्ड की बराबर होगी। तो ये काफ़ी एक इम्पोर्टेंट सा हमारे पास चीज़ है, तो उसको आपके लिए जानना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। चलिए अगले उसकी तरफ चलते हैं। अगला टॉपिक हमारे पास क्या कहता है हमसे। नेक्स्ट टॉपिक बेसिकली ये कहता है, आप चाहते तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ले सकते थे, आप पीछे जाके ले लीजिए। इसके बाद थ्योरम्स और जल्दी जल्दी निकालते हैं हम यहाँ पर, और क्या क्या बातें हो रही हैं हमारे पास। सर्कल बना देते हैं सबसे पहले, सब में सर्कल तो इंपॉर्टेंट ज़रूरत हो गई। तो अगर हमारे पास एक सर्कल ऐसा है तो line joining the centre and the mid point of the chord is the line joining the centre to the mid point of the chord is perpendicular. ये इसका इन्वर्स ही हो गया, फर्स्ट का इन्वर्स। कहने का मतलब ये है अगर एक सर्कल का सेंटर है हमारे पास और एक कॉर्ड है तो उसके परपेंडिकुलर डालेंगे तो वो बाइसेक्ट करेगी, और अगर इसका बाई इसकी मिड पॉइंट से इसको कॉर्ड डालेंगे तो वो 90 डिग्री होगी। दोनों का मतलब तो बराबर ही हो, बस उल्टी बात कहने का एक्टिव पैसिव हो गया कुल मिलाकर, वो एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस। और दूसरी बात आती है यहाँ पर the perpendicular bisector of the two chord of the circle intersect at the centre. तो ये भी बात कुछ बड़ी बड़ी नहीं है हमारे पास। इसके बाद आती है निकल के there is a only one passing through, there is a only and there is one and only one circle passing through three non collinear point. कहने का मतलब ये है कि हमारे पास थ्री कोलिनियर पॉइंट है, सिर्फ एक और एक सर्कल ही पास हो सकता है। इसकी बात निकल कर आती है। दूसरी बात कर लेते हैं। कहने का मतलब ये है ऐसा ऐसा और ऐसा, ये वाला जो पॉइंट है इससे हम बस एक ही सर्कल को पास कर सकते हैं। अब दूसरा आप करिए, कहीं ना कहीं वो ओवरलैप ही करेगा ऐसे, तो वो हमारा गलत हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इस पर। यहाँ पर लिखा हुआ है the chords which have equidistance from the corresponding centre are equal. सारा आप देख सकते हैं, कुछ ज़्यादा खास है नहीं हमारे पास, जो खास था वो मैंने आपको बता दिया। इसके बाद थ्योरम नाइन क्या कहती है उसको देख लेते हैं हम। The angle in the same segment of the circle are equal. कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पास एक सर्कल है ऐसा और हमारे पास एक ऐसी और एक ऐसी हमारे पास एक वो हो गई है, क्या कहते हैं, लाइंस आ गई हैं हमारे पास, तो ये हमारे पास डी है, ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास सी है। अगर इनको हम ज्वाइन कर दें आपस में, कहने का मतलब ये है ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है वो हमेशा आपस में इक्वल होंगे। तो line segment, the angles in the same line segment are equal. कहने का मतलब ये है कि अगर ये वाली लाइन सेगमेंट है, ये वाला एंगल बराबर होगा इसके, यानी ए सी बी, यानी ए सी बी बराबर होगा ए डी बी के, तो ये वाला एंगल इसके बराबर होगा क्योंकि ये सेम लाइन सेगमेंट में है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं दूसरे तरीकों में, दूसरे शब्दों में, शब्दों में कि एक ऐसा एक सर्कल हमारे पास है, मैं बना ही लेता हूँ सर्कल यहाँ से। हमारे पास एक ऐसा सर्कल है हमारे पास, तो अगर ये एक ऐसी लाइन सेगमेंट है तो इस पॉइंट, इस सर्कल में कहीं भी जाऊँ ऐसे करके या फिर मैं ऐसे करके, तो इससे बनने वाला जो हमारा एंगल होगा वो सारे बराबर होंगे आपस में। तो ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना कि नहीं आगे चल के काफ़ी बड़ी बन सकती हैं, तो आप इसको ध्यान में रख के चलिएगा। इसके बाद हमारे पास क्या निकल कर आता है चीज़ें, सर्कल के यहाँ से चीज़ें हमारे पास ख़त्म होती हैं। इसके बाद थ्योरम नाइन के बाद क्या है, सेक्सटेंट है हमारे पास। सेक्सटेंट बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर लिखा भी है, पढ़ लेते हैं एक बार इसको। A line segment which intersect the circle into two distinct point is called a secant. कोई भी एक रैंडम सर्कल है और हमारे पास एक लाइन है, कोई ऐसे जा रही है, वो कोई ना आता ना पता, लेकिन बीच से काट दिया, ये ए है और ये बी है। इसको मैं थोड़ा सा वो कर देता हूँ, तो हमारे पास एक, एक ए और बी यहाँ पर है हमारे पास, तो ये हमारे एक सेक्टेंट कहलाएगी। इसके बाद टेंजेंट क्या होती है, टेंजेंट बेसिकली एक लाइन होती है एक सर्कल पर, सर्कल पर ऐसी लाइन, एक सर्कल है हमारे पास, इस पर एक ऐसी लाइन जो इसको एक छोटे से पॉइंट पर, बस सिंगल एक पॉइंट पर टच करती है ऐसी, तो ये हमारे पास टेंजेंट कहलाएगी। ये ए, और बी हमारे पास ये टेंजेंट कहलाएगी ऐसे करके। तो हमारे पास टेंजेंट होती है, इसके प्रॉपर्टीज निकल कर आती हैं। Equal chord of a circle है इक्वल डिस्टेंट, यानी कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है उसको देख लेते हैं एक बार। प्रॉपर्टीज ऑफ सर्कल में छोटी सी चीज़ लिखी हुई है कि equal chord of a circle are equidistant from the centre. कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पास एक सर्कल है और हमारे पास दो कॉर्ड हमारे पास बराबर हैं आपस में, फॉर एग्जांपल कॉर्ड वन और कॉर्ड टू, तो इसका कहने का मतलब ये है, इसको थोड़ा नीचे लिख लेते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि ये इन दोनों की इक्वल की डिस्टेंस होगी सेंटर से। अगर मैं इसको हटा दूं और लाइन से लिखूँ मैं, तो ये अगर हमारे पास सेंटर है तो ये वाली डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस हमारी बराबर होगी। तो आप ये ध्यान रख के चलिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके मेरे को बताएं कि मैं आपके लिए और क्या-क्या नई वीडियो लेकर आ सकूं जो आपको अच्छी लगे और आप जिससे आप और सपोर्ट कर सके चैनल को। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।